के गाइज वलकाम बाफ तो माई चानल आई होप आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे होंगे और यूस्फुल भी लग रहे होंगे प्लीज दू लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते हैं आपसे को भी इंपर्टन वीडि जो अनसब्सक्राइब भी हैं मेरे चैनल से इसलिए प्लीज प्लीज आपको एक क्लिक करना है आपको बस इतना साही काम करना है आए बात करते हैं आज की टॉपिक के बारे में आज की वहम लोग को बहुत जादा परिशान करता है ये वीडियो नहीं होगा वट वहुत तो आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ डेंडर्फ के बारे में अपने बालो को कभी बी ओवर प्रोड़क्ट से ओवर लोड मत किया कीजे मैं आप सी छोटी सी बार शेयर करना चाहते हूं आप कभी खुद नोटिस कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है हम जब भी कला करव जो लोग फुल ओलनी आपने होग है या मनलब पार्टिशन में अपने और और भी जादा रफ भी लगेंगे करने का फिरेंगे इसलिए मैं आप से शेयर कर रहे हूं इसी से हम सीख सकते हैं कि हमें अपने बालों में कभी बीटा ज्यादा ओवर लोड्ड को नहीं लगाना चाहिए जिससे बाल हमारे ख्राब पहले बाद कर देया अगर आपको डेंडाफ हैं तो आप तीन बर अपने वाश करें सक्लेन रखेंज और आपके जिमेदारी कि आप अपने स्कैल्प को क्लीन रखें ऐसा कोई ब्री लोजिक नहीं कि आपको अपने बालों को सिर्थ तो आप तीन बार शेम्पू करें कोई प्रॉबलम नहीं है वह शेम्पू माइल होना चाहिए तरदा था थ्यान रखें आपको ऑईलिंग करनी ही चाहिए करेंगे तो आपका ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा उससे भी आपका डेंडर्फ कम होगा आपके बालों को अच्छी ग्रोथ मिलेगी जो आज में पर्टिकुलर रेमेडी आपसे शेयर करने वाली हो डेंडर्फ के लिए यह मैं यह नहीं कहने कि आपने एक बार वाश कुछ वाश के बाद आपका स्काल्प बिल्कुल क्लीन हो जाएगा बिकस कुछ लोगों का बहुत जादा डेंडर्फ होता है और डेंडर्फ जब जाता है इची हो जाता है कि पूरे टाइम हम बस खुझली कर रहे होते हैं अच्छा नहीं लगता है हमें इतने जादा हम मल्टिपल शेंपू अपने स्कैल्प पर ट्राइं करते हैं वह मत चया किजें आप किसी एक ही शेंपू पर कुस्टेंट रहे अगर आप मल्टिपल हेयर प्रोडॉक्त अपने स्कैल्प पे प्लाई कर रहे है तो आपको टेंडर्फ होना निशचित ही है और जब भी आप को पहले भी बताएं कि आप ओवरनाइट नहीं रख सकते हैं तो आम नहाने से कुछ देर पहले दो गुंटे पहले आप ओलिंग कर सकते हैं वीक में एक बार भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बर ज्यान अखिएगा कि आपको अपने स्कैल्प को हमेश्या क्लीन रख प्रॉब्लम नहीं होगी उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन देदूंगी आप प्लीज उसे चेक किजिए अब सीधे बात कर लेते हैं आपको टू स्टेप रेमेडी फॉलो कर दिया बहुत ही इजी रेमेडी है आप इजी फॉलो कर सकते हैं कोई भी फॉलो कर सकता है चाहे कोई कितना भी बीजी हो चाहे कोई कितना भी फॉलो कर सकते हैं आपको विजिबल रेजर्ट मिलेंगे पहले रेमेडी जो है उसके लिए आपको टू टेबल स्पोन ओफ सरसो का तितेल लेना है उसमें आपको आधा नेमबू मिक्स करना है आपको इसको अच्छी से मि वालो में इसको दो गंटे के लिए लगाना अगर आपको बास टाइट नहीं है तो आप एक गंटे के लिए लगाईए और उसके बाद वाश कर लीजे आप जब एक बार वाश करेंगे आपको दिखेगा कि हाँ आपका डेंडरफ पहले से कम हो गया आप यह खुद फील अब जो आपके स्कैल का पी एच लेवल बिगड़ी चुका है तो उसको सुदारना भी बहुत ज़रूरी है उसके लिए आपको क्या करना है आपको एक कप पानी में आधा कप अपने साइड़ा मिक्स करना है आप इसे किसी स्प्रे बाटर में स्टोर कर लीजिए और अपने एक बार अपर नहीं में अब यहां तो यह जोना साइब करना है एक बार अधार मत कीजिए यह आपकी स्प्रे लगाना है और वह तो बार ठीन बार से जाधा मत यूस कीजिए और आपको नुकसान कर सकता है इसलिए आप ओवर एक्सपेरिमेंट मत कीजिएगा जैसा मैं आपको बता रहे हूँ वैसा ही यूज कीजिएगा आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला मिलते हैं नेक्स वीडियो में टिलता है टेक कियर बाबाई